Hello friends, welcome you all in Jarvis campus. हमने यहाँ पे पढ़ा था कि जब केमिकल रिएक्शन होता है तो चेंज इन स्टेट होता है या फिर चेंज इन कलर होता है या फिर कोई गैस एवोल्यूट होता है या फिर जो टेम्परेचर रहता है उसके अंदर चेंजेस आते हैं। तो क्या ये सही में ऐसा होता है? तो हाँ, यहाँ पे ऐसा होता ही है, पर वो कैसे पता चलेगा? तो क्या हम यहाँ पे कुछ एक्टिविटीज़ करते हैं, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे देखेंगे। सबसे पहले यहाँ पे एक एक्टिविटी करते हैं जिसमें हम यहाँ पे क्या करते हैं तो कि एक मैग्नीशियम रिबन लेते हैं। मैग्नीशियम रिबन को हम क्या करेंगे तो कि फ्लेम के थ्रू यहाँ पे उसको जलाते हैं। यहाँ पे अभी देखो तो एक बर्नर के थ्रू ये जो मैग्नीशियम रिबन है उसको हम जलाते हैं, तब क्या होता है तो यहाँ पे आप ऑब्जर्व कर पाओगे कि यहाँ पे देखो तो कुछ पाउडर फॉर्म यहाँ पे नीचे गिर रहा है। ऑब्वियसली जलेगा तो उसका जो रिबन होगा, रिबन का राख यहाँ पे नीचे दिखेगा। तो ये जो यहाँ पे रिबन का राख है इसको हम क्या करेंगे, ये जो रिबन का एस है इसको हम एक वॉच ग्लास में कलेक्ट करते हैं। अभी यहाँ पे देखो तो ये जो रिबन का एस है आपको कौन से कलर का दिख रहा है, व्हाइट कलर का दिख रहा है। यस, यहाँ पे ये जो एस है इसको हम क्या बोलेंगे, मैग्नीशियम डाइऑक्साइड, राइट। यहाँ पे हमने क्या किया तो कि मैग्नीशियम का रिबन को जब हम यहाँ पे बर्नर के थ्रू इसको जला रहे हैं तो वो ऑक्सीजन के साथ मिक्स होके, मैग्नीशियम जो है वो ऑक्सीजन के साथ मिक्स होके यहाँ पे उसका एस मिल रहा है अपने को। यानी कि यहाँ पे जो स्टेट था, रिबन का जो स्टेट था और यहाँ पे पाउडर फॉर्म में आ गया, यानी कि स्टेट का चेंज हो गया, राइट। तो जैसे हमने बोला था कि चेंज इन स्टेट होता है जब भी केमिकल रिएक्शन होता है तब, तो हो गया यहाँ पे चेंज इन स्टेट। अभी आप बोलोगे सर टेम्परेचर का आप बोल रहे थे, कलर का भी बोल रहे थे कुछ। यस, यहाँ पे चेक करते एक दूसरा यहाँ पे एक एग्जांपल ले लेते। यहाँ पे आप देखो तो हमारे पास एक वॉच ग्लास है, हमारे पास यहाँ पे एक कॉनिकल फ्लास्क है। ये जो कॉनिकल फ्लास्क है उसको हमें यहाँ पे फ्रॉक के थ्रू एयर टाइट कर लेना है। साथ ही साथ यहाँ पे ये कॉनिकल फ्लास्क के अंदर हम क्या रख रहे हैं, यहाँ पे हम ये जो डाइल्यूट डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड है उसके अंदर जिंक के कुछ पार्टिकल्स डालते हैं। अब थोड़ी देर के बाद देखोगे तो ये जो पार्टिकल्स है वो आपको यहाँ पे दिखते नहीं, दिखेंगे ही नहीं। क्यों नहीं दिखेंगे? क्योंकि ये जो जिंक है उसने यहाँ पे क्या किया, रिएक्शन किया डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड के साथ। तो यहाँ पे जब रिएक्शन होता है तो यहाँ पे जो सॉल्यूशन मिलता है अपने को वो क्या रहता है, जिंक सल्फेट का सॉल्यूशन मिलता है। और जो हाइड्रोजन गैस है वो इवेपोरेट होता है फ्रॉम द फ्लास्क. और यहाँ पे आप देखोगे तो ये जो फ्लास्क है, ये कॉनिकल फ्लास्क है, उसका टेम्परेचर अगर देखोगे तो टेम्परेचर में भी थोड़ा यहाँ पे फर्क आपको दिखेगा, यानी कि टेम्परेचर बढ़ेगा यहाँ पे। तो यही था हमारे यहाँ पे दूसरा एक्टिविटी जो यहाँ पे प्रूव करता है कि जब भी केमिकल रिएक्शन होते हैं तब change in state, change in colour या फिर चेंज इन टेम्परेचर या फिर evolution of gas, any type of gas यहाँ पे मिलता है, राइट। तो यही था हमारा केमिकल रिएक्शन के अकॉर्डिंग यहाँ पे दो एक्टिविटी कर लिया। अभी हम ये जो केमिकल रिएक्शन किए हैं, राइट, उसका इक्वेशन बना सकते हैं? तो कि हाँ बना सकते। तो वो इक्वेशन क्या होगा और कैसे बनाते हैं वो जानने के लिए जुड़े रहे हमारे साथ। Thank you.